अर्जुन ने कहा, हे मधुसूदन, रण में मैं भीष्म और द्रोणाचार्य के साथ बाणों से कैसे युद्ध करूँगा? क्योंकि हे अरिसूदन, वे मेरे पूज्य हैं। लेकिन अर्जुन नहीं पकड़ पाता, वह फिर वही दोहराता है, दूसरे कोण से वह कहता है, मैं द्रोण और भीष्म से कैसे युद्ध करूँगा, वे मेरे पूज्य हैं। बात फिर भी वह विनम्रता की बोलता है, लेकिन अहंकार अक्सर विनम्रता की भाषा बोलता है और अक्सर विनम्र लोगों में सबसे गहन अहंकारी पाए जाते हैं। असल में विनम्रता डिफेंसिव ईगोइज्म है, वह सुरक्षा करता हुआ अहंकार है। आक्रामक अहंकार मुश्किल में पड़ सकता है। विनम्र अहंकार पहले से ही सुरक्षित है, वह इंश्योर्ड है। इसलिए जब कोई कहता है, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, आपके चरणों की धूल हूँ, तब जरा उसकी आँखों में देखना। तब उसकी आँखें कुछ और ही कहती हुई मालूम पड़ेंगी। उसके शब्द कुछ और कहते मालूम पड़ेंगे। कृष्ण ने अर्जुन की रग पर हाथ रखा है, लेकिन अर्जुन नहीं समझ पा रहा है। वह दूसरे कोने से फिर बात शुरू करता है। वह कहता है, द्रोण को जो मेरे गुरु हैं, भीष्म को जो मेरे परम आदरणीय हैं, पूज्य हैं, उन पर मैं कैसे आक्रमण करूँगा? यहाँ ध्यान में रखने जैसी बात है, यहाँ भीष्म और द्रोण गौण हैं, अर्जुन कह रहा है, मैं कैसे आक्रमण करूँगा? इतना बुरा मैं नहीं कि द्रोण पर और बाण खींचूं, कि भीष्म की और छाती छेदूं। नहीं, यह मुझसे न हो सकेगा। यहाँ वह कह तो यही रहा है कि वे पूज्य हैं। यह मैं कैसे करूँगा? लेकिन गहरे में खोजें और देखें तो पता चलेगा, वह यह कह रहा है कि यह मेरी जो इमेज है, मेरी जो प्रतिमा है, मेरी ही आँखों में जो मैं हूँ, उसके लिए यह असंभव है। इससे तो बेहतर है मधुसूदन की मैं ही मर जाऊँ, इससे तो अच्छा है प्रतिमा बचे, शरीर खो जाए, अहंकार बचे, मैं खो जाऊँ। वह जो इमेज है मेरी, वह जो सेल्फ इमेज है उसकी डॉट। हर आदमी की अपनी अपनी एक प्रतिमा है। जब आप किसी पर क्रोध कर लेते हैं और बाद में पछताते हैं और क्षमा मांगते हैं, तो इस भ्रांति में मत पड़ना कि आप क्षमा मांग रहे हैं और पछता रहे हैं। असल में आप अपने सेल्फ इमेज को वापस निर्मित कर रहे हैं। आप जब किसी पर क्रोध करते हैं तो आपने निरंतर अपने को अच्छा आदमी समझा है। वह प्रतिमा आप अपने ही हाथ से खंडित कर लेते हैं। क्रोध के बाद पता चलता है कि वह अच्छा आदमी जो मैं अपने को अब तक समझता था, क्या मैं नहीं हूँ? अहंकार कहता है, नहीं, आदमी तो मैं अच्छा ही हूँ, यह क्रोध जो हो गया है, यह बीच में आ गई भूल चूक है, इन स्पाइट ऑफ मी।
मेरे बावजूद हो गया है, यह कोई मैंने नहीं किया है, हो गया, परिस्थितिजन्य है, पछताते हैं, क्षमा मांग लेते हैं। अगर सच में ही क्रोध के लिए पछताए हैं तो दोबारा क्रोध फिर जीवन में नहीं आना चाहिए। नहीं, लेकिन कल फिर क्रोध आता है। नहीं, क्रोध से कोई अड़चन न थी। अड़चन हुई थी कोई और बात से। यह कभी सोचा ही नहीं था कि मैं और क्रोध कर सकता हूँ। तो जब पछता लेते हैं, तब आपकी अच्छी प्रतिमा, आपका अहंकार फिर सिंहासन पर विराजमान हो जाता है। वह कहता है, देखो माफी मांग ली, क्षमा मांग ली। विनम्र आदमी हूँ। समय ने, परिस्थिति ने, अवसर ने, मूड नहीं था, भूखा था, दफ्तर से नाराज लौटा था, असफल था, कुछ काम में गड़बड़ हो गई थी, बैकस्लैश बैकस्लैश, परिस्थितिजन्य था। मेरे भीतर से नहीं आया था क्रोध। मैंने तो क्षमा मांग ली है। जैसे ही होश आया, जैसे ही मैं लौटा, मैंने क्षमा मांग ली है। आप अपनी प्रतिमा को फिर सजा संवार कर, फिर गहने आभूषण पहनाकर सिंहासन पर विराजमान कर दिए। क्रोध के पहले भी यह प्रतिमा सिंहासन पर बैठी थी, क्रोध में नीचे लुढ़क गई थी, फिर बिठा दिया। अब आप फिर पूर्ववत पुरानी जगह आ गए, कल फिर क्रोध करेंगे, पूर्ववत अपनी जगह आ गए। क्रोध के पहले भी यहीं थे, क्रोध के बाद भी यहीं आ गए। जो पश्चाताप है, वह इस प्रतिमा की पुनर्स्थापना है। लेकिन ऐसा लगता है क्षमा मांगता आदमी बड़ा विनम्र है। सब दिखावे सच नहीं हैं। सच बहुत गहरे हैं और अक्सर उल्टे हैं। वह आदमी आपसे क्षमा नहीं मांग रहा है। वह आदमी अपने ही सामने निंदित हो गया है। उस निंदा को झाड़ रहा है, पोंछ रहा है, बुहार रहा है। वह फिर साफ सुथरा स्नान करके फिर खड़ा हो रहा है। यह जो अर्जुन कह रहा है कि पूज्य हैं उस तरफ, उन्हें मैं कैसे मारूं? एम्फेसिस यहाँ उनके पूज्य होने पर नहीं है। एम्फेसिस यहाँ अर्जुन के मैं पर है कि मैं कैसे मारूं। नहीं नहीं, यह अपने मैं की प्रतिमा खंडित करने से कि लोकलोकांतर में लोग कहें कि अपने ही गुरु पर आक्रमण किया, कि अपने ही पूज्यों को मारा। इससे तो बेहतर है मधुसूदन कि मैं ही मर जाऊं, लेकिन लोग कहें कि मर गया अर्जुन, लेकिन पूज्यों पर हाथ न उठाया, मर गया, मिट गया, लेकिन गुरु पर हाथ न उठाया। उसके मैं को पकड़ लेने की जरूरत है, अभी उसकी पकड़ में नहीं है, किसी की पकड़ में नहीं होता है। जिसका मैं अपनी ही पकड़ में आ जाए, वह मैं के बाहर हो जाता है। हम अपने मैं को बचा बचा कर जीते हैं, वह दूसरी दूसरी बातें करता जाएगा, कभी कहेगा यह, कभी कहेगा वह, सिर्फ उस बिंदु को छोड़ता जाएगा जो है।
कृष्ण ने छूना चाहा था, वह उस बात को छोड़ गया है। अनार्य आर्य की बात वह नहीं उठाता, कातरता की बात वह नहीं उठाता, लोक में यश, परलोक में भटकाव, उसकी बात वह नहीं उठाता, वह दूसरी बात उठाता है। जैसे उसने कृष्ण को सुना ही नहीं। उसके वचन कह रहे हैं कि बीच में जो कृष्ण ने बोला है, अर्जुन ने नहीं सुना। सभी बातें जो बोली जाती हैं, हम सुनते नहीं, हम वही सुन लेते हैं जो हम सुनना चाहते हैं। सभी जो दिखाई पड़ता है, वह हम देखते नहीं, हम वही देख लेते हैं जो हम देखना चाहते हैं। सभी जो हम पढ़ते हैं, वह पढ़ा नहीं जाता, हम वही पढ़ लेते हैं जो हम पढ़ना चाहते हैं। हमारा देखना, सुनना, पढ़ना सब सिलेक्टिव है, उसमें चुनाव है। हम पूरे वक्त वह छांट रहे हैं जो हम नहीं देखना चाहते। एक नया मनोविज्ञान है, गेस्टाल्ट। यह जो अर्जुन ने उत्तर दिया वापस, यह गेस्टाल्ट का अद्भुत प्रमाण है। गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक कहते हैं, आकाश में बादल घिरे हों तो हर आदमी उनमें अलग अलग चीजें देखता है। डरा हुआ आदमी भूत प्रेत देख लेता है, धार्मिक आदमी भगवान की प्रतिमा देख लेता है, फिल्मी दिमाग का आदमी अभिनेता अभिनेत्रियां देख लेता है। वह एक ही बादल आकाश में है, अपना अपना देखना हो जाता है। प्रत्येक आदमी अपनी ही निर्मित दुनिया में जीता है और हम अपनी दुनिया में डॉट। इसलिए इस पृथ्वी पर एक दुनिया की भ्रांति में मत रहना। आप इस दुनिया में जितने आदमी हैं, कम से कम उतनी दुनियाएं हैं। अगर साढ़े तीन अरब आदमी हैं आज पृथ्वी पर, तो पृथ्वी पर साढ़े तीन अरब दुनियाएं हैं। और एक आदमी भी पूरी जिंदगी एक दुनिया में रहता हो, ऐसा मत सोच लेना। उसकी दुनिया भी रोज बदलती चली जाती है। पर्ल बक ने एक किताब अपनी आत्मकथा की लिखी है, मेरे अनेक संसार। अब एक आदमी के अनेक संसार कैसे होंगे? रोज बदल रहा है और प्रत्येक व्यक्ति अपनी दुनिया के आसपास बाड़े, दरवाजे, संतरी, पहरेदार खड़े रखता है और वह कहता है, इन्हें को भीतर आने देना, इन्हें को बाहर से ही कह देना कि घर पर नहीं है। यह हम लोगों के साथ ही नहीं करते, सूचनाओं के साथ भी करते हैं। अब अर्जुन ने बिल्कुल नहीं सुना है, कृष्ण ने जो कहा वह बिल्कुल नहीं सुना है। वह जो उत्तर दे रहा है वह बताता है कि वह इरेलेवेंट है, उसकी कोई संगति नहीं है। हम भी नहीं सुनते। दो आदमी बात करते हैं, अगर आप चुपचाप साक्षी बनकर खड़े हो जाएं तो बड़े हैरान होंगे, लेकिन साक्षी बनकर खड़ा होना मुश्किल है क्योंकि पता नहीं चलेगा और आप भी तीसरे आदमी भागीदार हो जाएंगे बातचीत में। अगर आप दो आदमियों की साक्षी बनकर बात सुने तो बहुत हैरान होंगे कि ये एक दूसरे से बात कर रहे हैं या अपने अपने से बात कर रहे हैं।
एक आदमी जो कह रहा है, दूसरा जो कहता है, उससे उसका कोई भी संबंध नहीं है। जुंग ने एक संस्मरण लिखा है कि दो पागल प्रोफेसर उसके पागलखाने में भर्ती हुए इलाज के लिए। ऐसे भी प्रोफेसरों के पागल होने की संभावना ज्यादा है, या यह भी हो सकता है कि पागल आदमी प्रोफेसर होने को उत्सुक रहते हैं, वे दोनों पागल हो गए हैं, साधारण पागल नहीं हैं, साधारण पागल डर जाता है, भयभीत हो जाता है, प्रोफेसर पागल हैं, पागल होकर वे और भी बुद्धिमान हो गए हैं, जब तक जागे रहते हैं। घनघोर चर्चा चलती रहती है, जुंग खिड़की से छिपकर सुनता है कि उनमें क्या बात होती है। बातें बड़ी अद्भुत होती हैं, बड़ी गहराई की होती हैं, दोनों इन्फॉर्म्ड हैं, उन दोनों ने बहुत पढ़ा लिखा, सुना समझा है, कम उनकी जानकारी नहीं है, शायद वही उनके पागलपन का कारण है, जानकारी ज्यादा हो और ज्ञान कम हो तो भी आदमी पागल हो सकता है, और ज्ञान तो होता नहीं, जानकारी ही ज्यादा हो जाती है, फिर वह बोझ हो जाती है। चकित है जुंग उनकी जानकारी देखकर, वे जिन विषयों पर चर्चा करते हैं वे बड़े गहरे और नाजुक हैं, लेकिन इससे भी चकित ज्यादा दूसरी बात पर है, और वह यह कि जो एक बोलता है उसका दूसरे से कोई संबंध ही नहीं होता, लेकिन यह तो पागल के लिए बिल्कुल स्वाभाविक है। इससे भी ज्यादा चकित इस बात पर है कि जब एक बोलता है तो दूसरा चुप रहता है, और ऐसा लगता है कि सुन रहा है, और जैसे ही वह बंद करता है कि दूसरा जो बोलता है तो उसे सुनकर लगता है कि उसने उसे बिल्कुल नहीं सुना, क्योंकि अगर वह आकाश की बात कर रहा था तो वह पाताल की शुरू करता है।
उसमें कोई संबंध ही नहीं होता। तब वह अंदर गया और उसने जाकर पूछा कि और सब तो मेरी समझ में आ गया, आप गहरी बातें कर रहे हैं, वो समझ में आ गया। समझ में यह नहीं आ रहा है कि जब एक बोलता है तो दूसरा चुप क्यों हो जाता है। तो वे दोनों हंसने लगे और उन्होंने कहा कि क्या तुम हमें पागल समझते हो? इस दुनिया में पागल भर अपने को कभी पागल नहीं समझते, और जो आदमी अपने को पागल समझता हो, समझना चाहिए, वो पागल होने के ऊपर उठने लगा। क्या तुम हमें पागल समझते हो? उन दोनों ने कहा, नहीं। जुंग ने कहा, ऐसी भूल मैं कैसे कर सकता हूँ? पागल बिल्कुल आपको नहीं समझता हूँ, पर यही मैं पूछ रहा हूँ कि जब एक बोलता है तो दूसरा चुप क्यों रह जाता है? तो उन्होंने कहा, क्या तुम समझते हो कि हमें कन्वर्सेशन का नियम भी मालूम नहीं, बातचीत करने की व्यवस्था भी मालूम नहीं? हमें मालूम है कि जब एक बोले तो दूसरे को चुप रहना चाहिए। जुंग ने कहा, जब तुम्हें इतना मालूम है तो मैं यह और पूछना चाहता हूं कि जो एक बोलता है उससे दूसरे के बोलने का कभी कोई संबंध ही नहीं होता। दोनों फिर हंसने लगे। उन्होंने कहा, खैर, हम तो पागल समझे जाते हैं, लेकिन इस जमीन पर जहां भी लोग बोलते हैं दो, उनकी बातों में कोई संबंध होता है? जुंग घबराकर वापस लौट आया। उसने अपने संस्मरण में लिखा है कि उस दिन से मैं भी सोचता हूं जब किसी से बात करता हूं, संबंध है।
थोड़ा संबंध हम बना लेते हैं। जब आपसे मैं बात कर रहा हूँ, अगर हम पागल नहीं हैं, जिसकी की संभावना बहुत कम है, तो जब आप बोल रहे हैं, तब मैं अपने भीतर बोले चला जाता हूँ। जैसे ही आप चुप होते हैं, मैं बोलना शुरू करता हूँ। मैं जो बोलना शुरू करता हूँ, उसका संबंध मेरे भीतर जो मैं बोल रहा था, उससे होता है, आपसे नहीं होता। हाँ, इतना संबंध हो सकता है जैसा खूंटी और कोट का होता है, कि आपकी बात में से कोई एक बात पकड़ लूं, खूंटी बना लूं, और मेरे भीतर जो चल रहा था, उसको उस पर टांग दूं। बस, इतना ही संबंध होता है। अर्जुन और कृष्ण की चर्चा में यह मौका बार बार आएगा, इसलिए मैंने इसे ठीक से आपसे कह देना चाहा। अर्जुन ने बिल्कुल नहीं सुना कि कृष्ण ने क्या कहा है। नहीं कहा होता, ऐसी ही स्थिति है। वो अपने भीतर की ही सुने चला जा रहा है। वो कह रहा है, ये पूज्य, ये द्रोण, ये भीष्म। वो ये सोच रहा होगा भीतर। इधर कृष्ण क्या बोल रहे हैं, वे जो बोल रहे हैं, वो परिधि के बाहर हो रहा है। उसके भीतर जो चल रहा है, वो ये चल रहा है। वो कृष्ण से कहता है कि मधुसूदन, ये पूज्य, ये प्रिय, इन्हें मैं मार सकता हूँ? मैं अर्जुन, इसे ध्यान रखना। उसने कृष्ण की बात नहीं सुनी।